परणाओ एक विनती है आप से कहिए राचन पिछले कई दिनों से तेरे सुपन में तेरे पिताश्री आ रहे हैं तो उनका खेहना था कि तुम्हारे पिताश्री को शांती नहीं मिली उनके लिए पूजा कर्मियों यग्य संपन करना आप आप तो परमग्यान का सवरूप है तो विनती है आप से कि पूजा विधी आप ही के हाथों से हो जो मेरे पिताश्री तक पहुचे है उन्हें मुक्ती मिले जीवन मरन के इस चक्र से वो बौक्ष वाले अवश्य राचन आप मिट्ट के दो घड़े मंगवाई है एक में घी भरवाई है और एक घड़े में कंकट पत्थर भरवाई है और उन दोनों घड़ों के मूँ कपड़े से बतवा दीजिए और उन्हें लेके नदी के तक पर आई वहीं आपकि प्रतिक्षा करूँ है मैं भी इसका प्रबंध करता हो मा महाराज अब आप इन दोनों घड़ों को पानी में डाल दीजिए महाराज अब इन दोनों घड़ों को आप तोड़ दीजिए महाराज अब आप ध्यान से देखिए गी उपर उठ पानी पर तैरने लगा अब बताईए मेरे या किसी और के पूजा पाट करने से क्या ये घी नीचे बैठ सकता है असंभव ये तो घी का सवभावी नहीं सत्य कहाब उसी प्रकार किसी भी पूजा पाट विधी विदान कर्म कांड के द्वारा पानी के अंदर डूबेवे कंकड़ पत्थर क्या उपरा तैर सकते हैं नहीं भूद्ध ये तो प्रकरती के न हम भी तो प्रकृति का ही रूब है सत्यकावत एक सत्य ये भी है राजम जदी हमारे पूर्वजों ने अपने जीवन काल में कंकड पत्थर बोएं दुश कर्म कियें तो वो स्वभाविक ही कंकड पत्थर की तरह नीचे बैठ जाएंगे और यदि उन्होंने अपने जीवन काल में सत्कर्म कियें तो स्वभाविक ही घी की तरह उपरा पैरने लगेंगे जब वहेंगे वही काल परन्तु इस शरीर रूपी जीवन काल में ही नहीं अपिदू, इस शरीर रूपी जीवनकाल के पश्चात वाली यात्रा में भी हम जैसे कर्म करेंगे, वैसा ही फल मिलेगा अब बताईए, इस पकर्ती के नियम को कोई पूजा पाठ, कर्म कांड, विधी विधान, यग्य हवन मिटा सकता है? राजन, मैं भी इसको नहीं बदल सकता है, केवल अच्छे कर्म ही मनुष्य की मुक्ती का दुवार खुलेंगे यह कैसी तलवार है आपके हाथ लिपकों, तो एक शण में सारे जूट काट किवल ज्यान को प्रकाशित करती है राजाने कितने जन्मों और भटकता है, यदि आपकी गृपा ना होती है इस एक शण में आपने अपनी अद्रिश्य तलवार से मेरे आंकार का सर भी काट दिया धन्य है प्रभभ